Seth Vidya Mandir English high school CBSE Vasai. मैं सुनील कुमार त्रिपाठी। प्रिय छात्रों, आज हम संधि के अंतर्गत Revision के रूप में शेष भाग दो का अध्ययन और अध्यापन करने चल रहे हैं, जिसमें है दूसरी संधि, गुण संधि। इसकी परिभाषा देखते हैं। आया आ के बाद, आया आ के बाद यदि ह्रस्व या दीर्घ ई उ री आए तो क्रमशः ए ओ और अर हो जाता है। जैसे उदाहरण के रूप में देखते हैं, राज प्लस इंद्र राजेंद्र, वीर प्लस उचित वीरोचित, सप्त प्लस ऋषि सप्तर्षि। तीसरी संधि वृद्धि संधि। यदि आ अथवा आ के बाद ए या ऐ हो तो दोनों का ऐ हो जाता है। यदि आ अथवा आ के बाद ओ या औ हो तो मिलकर औ हो जाता है। जैसे एक प्लस एक बराबर एकैक, दंत प्लस ओष्ठ दंतौष्ठ, महा प्लस औषधि महौषधि। अब चौथी संधि है यण संधि। जब ह्रस्व या दीर्घ ई उ री के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ई को या, उ को वा, री को रा हो जाता है। उदाहरण, अति प्लस आचार अत्याचार, सु प्लस आगत स्वागत, मातृ प्लस आज्ञा मात्राज्ञा। तो आपने देखा ई के बाद आ आया तो या हो गया, उ के बाद आ आया तो वाह हो गया, और री के बाद आ आया तो रा हो गया। तो इस तरह से रूप बने। पांचवी संधि आयादि संधि।
यदि ये के बाद भिन्न स्वर हो तो अय हो जाता है। यदि ये के बाद भिन्न स्वर हो तो अय हो जाता है। आई के बाद भिन्न स्वर हो तो आय, ओ के बाद भिन्न स्वर हो तो अव, और औ के बाद भिन्न स्वर हो तो आव हो जाता है। उदाहरण, शे प्लस अन शयन, नय प्लस अक नायक, पो प्लस अन पवन, पौ प्लस अन पावन। तो आपने देखा जो परिभाषा थी उसके अनुसार ए को आय, आई को आय, ओ को अव, औ को आव हो गया। तो इस तरह से ये शब्द बने। व्यंजन संधि। किसी भी व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। उदाहरण, सत प्लस धर्म सद्धर्म, उत प्लस चारण उच्चारण, वि प्लस छेद विच्छेद, सत प्लस जन सज्जन, सु प्लस सुप्ति सुसुप्ति, परि प्लस नाम परिणाम। विसर्ग संधि। तीसरी संधि है विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर जो परिवर्तन आता है या होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे अधः प्लस गति अधोगति, पयः प्लस द पयोद, निह प्लस धन निर्धन, दुह प्लस शासन दुशासन, नमः प्लस ते नमस्ते, निह प्लस कलंक निष्कलंक, निह प्लस रस नीरस। तो इस तरह से बच्चों हमारा यह संधि का भाग दो भी यहीं पर संपूर्ण हुआ। धन्यवाद।